और न्यू जनरेशन को ध्यान में रखते हुए डैशबोर्ड, स्टीयरिंग व्हील वगैरह में काफ़ी कुछ परिवर्तन करा है आइसर ने। और अगर छोटे हों तो बोनट काफ़ी बड़ा सा दिखता है इस ट्रैक्टर का, जो मुझे उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता देखने में, पता नहीं क्यों अटपटा सा लगता है। नमस्कार किसान भाइयों, और मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज tractor tv पर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आइसर की तरफ से आने वाले एक all new tractor Eicher Prima G three पाँच सौ सत्तावन के five star four wheel drive दो हज़ार तेईस के न्यू मॉडल की। काफ़ी लंबे समय के बाद आइसर ने अपने लुक्स को प्रॉपर चेंज करा है। एक नए लुक्स अपडेट फीचर्स के साथ मार्केट में उतरी है आइसर। क्रोम वगैरह का टच दिया है आइसर ने, वर्क अराउंड टाइप हेडलैम्प दिए हैं जो भारतीयों को कुछ ज़्यादा ही पसंद आते हैं। और न्यू जनरेशन को ध्यान में रखते हुए डैशबोर्ड, स्टीयरिंग व्हील वगैरह में काफ़ी कुछ परिवर्तन करा है आइसर ने। काफ़ी बल्कि सा और लेटेस्ट सा लुक देने की कोशिश करी है आइसर ने अपने इस ट्रैक्टर में। और किसान भाइयों, इस वीडियो के लास्ट में tractor TV डॉट इन से एक स्कोर या नंबर मिलेगा, जिससे आपको ये समझने में काफ़ी मदद मिलेगी कि ये ट्रैक्टर पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक और जाने कितना स्कोर मिला है Eicher Prima G three पाँच सौ सत्तावन मॉडल को। चलो तो अब बात करते हैं कि ट्रैक्टर में क्या कुछ नया दिया है आइसर ने फीचर्स और लुक्स के मामले में। तो किसान भाइयों, ये अपने all new next gen modern and futuristic aerodynamic style hood profile के साथ आता है। फिर चाहे इसके वर्क अराउंड टाइप हेडलैम्प हो या फिर शानदार इसके हुड की बनावट हो, bold grille with one piece hood opening मिल जाती है इस ट्रैक्टर में आपको। आइसर का ये वाला लुक्स फ्रंट बड़े टायर के साथ देखने में बहुत ही तगड़ा लगता है। इस ट्रैक्टर के लुक्स को लेकर मेरी निजी दो प्रकार की अलग ही राय है। आइसर की इस बोनट प्रोफाइल में अगर फ्रंट टायर बड़े हो तो काफी तगड़ा और बोल्ड दिखता है ये ट्रैक्टर देखने में, और अगर छोटे हो तो बोनट काफी बड़ा सा दिखता है इस ट्रैक्टर का, जो मुझे उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता देखने में, पता नहीं क्यों अटपटा सा लगता है। हालांकि ये मेरी निजी राय है और मैं लुक्स वगैरह पर ज्यादा कुछ कमेंट करना पसंद नहीं करता, क्योंकि लुक्स वगैरह सब आपकी अपनी निजी राय पर निर्भर करता है कि आपको क्या पसंद आता है। तो अब देखते हैं कि फीचर्स और कंफर्ट के मामले में क्या कुछ अपडेट करा है आइसर ने अपने प्राइमा जी थ्री सीरीज के पाँच सौ सत्तावन में। इसमें अब पूरा modern and digital instrument cluster मिलता है, T F T black and white digital दो स्क्रीन के साथ, जिसमें आपको काफी सारी इन्फॉर्मेशन के साथ ट्रैक्टर आवर्स के अलावा फ्यूल एंड टेम्परेचर वगैरह सब उसी में दिख जाता है। काफी तगड़े इल्यूमिनेटेड लाइट वगैरह का इस्तेमाल करा है। उसके बाद जो व्यू निकल कर आता है डैशबोर्ड का वो काफी अच्छा लगता है देखने में रात के टाइम। वहीं इसमें आपको powerful work around type headlamp के साथ वॉक मी होम का फीचर्स भी मिल जाता है। वो क्या होता है वो भी बताता हूँ मैं आपको। उसको ऑन करने के बाद जैसे ही आप ट्रैक्टर जब भी रात को ट्रैक्टर खड़ा करोगे या बंद करोगे तो ट्रैक्टर के हेडलाइट थोड़ी देर तक जलते रहेंगे, फिर अपने आप बंद हो जाएंगे। आपको कहीं ट्रैक्टर अंधेरे में खड़ा करके आना है तो आप आ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, ये है open centre hydrostatic dual acting manually operated by steering control wheel वाला पावर स्टीयरिंग सिस्टम। किसान भाइयों, डुअल एक्टिंग होने के कारण ट्रैक्टर को काफी ज्यादा संतुलित रखता है, दाएं बाएं खींचने नहीं देता और स्टीयरिंग का लुक काफी अच्छा सा है। और साथ ही स्टीयरिंग की मोटाई ज्यादा होने के कारण ग्रिप काफ़ी अच्छी मिलती है। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है two way adjustable normal seat with two helical coil spring suspension और साथ में hydraulic shock absorber damping control के लिए। और इसमें प्लेटफॉर्म वही मिलता है बीच में हम्प वाला, जिसे मैं उबड़ खाबड़ प्लेटफॉर्म भी बोलता हूँ। हालांकि इसकी सीट थोड़ी हाइट पर प्लेस है, जिससे चारों तरफ का व्यू काफी अच्छा सा निकल कर आता है। तो चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ नया दिया है Eicher ने अपने इस ट्रैक्टर में। तो किसान भाइयों, यह है Eicher का 320 DE सीरीज का बत्तीस सौ अंठानवे सीसी का वर्टिकल इनलाइन तीन cylinder four stroke liquid cooled naturally aspirated direct injection diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है इनलाइन फ्यूल इंजेक्शन पंप से और हवा के लिए oil bath type air filter के साथ centrifugal with transparent dust collector pre cleaner लगा हुआ है। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है। और ये इंजन लगभग 2000 इंजन आरपीएम पर चलकर लगभग 50 एचपी की ताकत और लगभग एक सौ इक्यानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है। और वहीं जरूरत पड़ने पर यह इंजन लगभग 28% तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। चलिए अब गियरबॉक्स की बात करते हैं। तो किसान भाइयों, ये है 10 गियर वाला mechanically operated combination of constant and sliding mesh gear box, side shift gear lever के साथ आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स गियर स्पीड वाला गियरबॉक्स, जिसे हम पार्शियली सिंक्रोमेश गियरबॉक्स भी कहते हैं। वहीं इस गियरबॉक्स के गियर पैटर्न की बात करें तो इस गियरबॉक्स में आपको चार आगे के गियर की और एक पीछे के गियर की दो दो स्पीड मिलेगी, जिससे आप इस ट्रैक्टर को सामने की तरफ लगभग चार किलोमीटर प्रति घंटे से तो तीस किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं और वहीं पीछे की तरफ लगभग तीन किलोमीटर प्रति घंटे से तो सोलह किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं। वहीं क्लच की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पुश टाइप क्लच पेडल के साथ डुअल क्लच मिलती है, जिसमें आपको single dry friction plate diaphragm type two stage clutch plate unit मिलती है। टू स्टेज क्लच यूनिट वही डुअल क्लच होता है जो क्लच पेडल से ही ऑपरेट होता है। क्लच पेडल को आधा दबाओगे तो पीटीओ रुकेगी और पूरा दबाओगे तो ट्रैक्टर कंट्रोल होगा। वीडियो की बात करें तो किसान भाइयों, ये है छियालीस एचपी की डुअल क्लच के साथ आने वाली 540 स्पीड की लाइव पीटीओ, जो लगभग उन्नीस सौ चौवालीस इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है और साथ ही 540 स्पीड इकोनॉमी पीटीओ भी मिल जाती है, जो 1780 इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है। और साथ ही आपको 540 स्पीड रिवर्स या मल्टी स्पीड पीटीओ का ऑप्शन भी मिल जाता है। डिपेंड करता है कि आप भारत के किस हिस्से में रहते हो। हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, ये है थ्री पॉइंट लिंकेज, इक्कीस सौ केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली कैटेगरी टू की open centre live ADDC type automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली सिंगल एक्टिंग हाइड्रोमेटिक हाइड्रोलिक सिस्टम और इसमें ट्रॉली और प्लाऊ के लिए आपको डुअल ऑक्सिलरी कंट्रोल वॉल भी मिल जाता है। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पुश टाइप ब्रेक पेडल के साथ आइल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और वहीं हैंड ब्रेक इस ट्रैक्टर में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है। टायर और एक्सल की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको आगे मिलते हैं नौ पाँच चौबीस आठ पी आर के tyre, epicyclic type front four wheel drive axle के साथ और वहीं पीछे सोलह नौ अट्ठाईस बारह पी आर के टायर के साथ बुल गेरन पिनियन यूनिट वाला रियर एक्सल मिलता है। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग सत्ताईस सौ चौसठ किलो, लंबाई है लगभग बारह फुट पाँच इंच, चौड़ाई है लगभग छः फुट तीन इंच और ऊंचाई है लगभग सात फुट साढ़े पाँच इंच। साइलेंसर तक व्हील बेस है लगभग छः फुट नौ इंच और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट चार इंच। पैंसठ लीटर का डीजल टैंक है इस ट्रैक्टर का और लगभग दो से तो पाँच लीटर प्रति घंटे तक की डीजल खपत है। डीजल खपत इस बात पर निर्भर करता है कि आप ट्रैक्टर को कहां पर और किस लिए चला रहे हैं। और दो साल और 2000 घंटे की वारंटी मिलती है इस ट्रैक्टर पर, जिसे आप तीन या पाँच साल के लिए बढ़वा भी सकते हैं। अब बारी है tractor tv के स्कोर की, तो Eicher Prima G3 557 के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से तिरानवे पॉइंट, पीटीओ पावर को मिलते हैं सौ में से अंठानवे पॉइंट, लिफ्टिंग कैपेसिटी को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट। वहीं ओवरऑल इस ट्रैक्टर को स्कोर मिलता है tractor tv से सौ में से इक्यानवे का। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर को tractor tv से स्कोर मिला है इक्यानवे का इस ट्रैक्टर की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाइयों, ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, ये कोई मापदंड नहीं है ट्रैक्टर को परखने का। ये नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों, इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीजों को देखना पड़ता है, तब जाकर ये नंबर हम कहीं निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताएं कि ये पॉइंट या स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, क्या आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। कुछ कमी हो तो सुझाव दें। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर फेसबुक पर देख रहे हो तो tractor tv पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।